हाय, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि कैसे आप fibonacci retracement लेवल्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। करने को तो आप fibonacci retracement लेवल्स का इस्तेमाल आप इंडिपेंडेंट भी कर सकते हैं, इसका आप अकेला भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगर हम fibonacci retracement लेवल्स के साथ साथ रिवर्सल कैंडलस्टिक पैटर्न भी ऐड कर देते हैं तो यहाँ पे हमारा ट्रेड का जो एक्यूरेसी लेवल होगा वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा और यहाँ पे हम काफ़ी कॉन्फिडेंस साथ अपना ट्रेडिंग पोजीशंस ले सकते हैं जहाँ पे भी हमें ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिलता है। तो सिमिलरली अगर हम fibonacci retracement लेवल्स के साथ साथ RSI डाइवर्जेंस को भी ऐड कर देते हैं, सिमिलरली यहाँ पे हमें काफ़ी एक्यूरेट ट्रेड मिलेगा और वहाँ पे हमें क्लियरिटी के साथ समझ में आएगा कि यहाँ पे हम अपना ट्रेडिंग पोजीशंस क्यों लेना है, क्या रीजन है जिसके बेसिस पे हमें अपना ट्रेडिंग पोजीशंस लेना है। तो यहाँ पे हम fibonacci retracement लेवल्स का इस्तेमाल अकेले नहीं करेंगे, इसके साथ सबसे पहले हम रिवर्सल कैंडलस्टिक पैटर्न को जोड़ेंगे और फिर हम fibonacci retracement लेवल के साथ RSI डाइवर्जेंस को जोड़ करके अपना ट्रेडिंग स्ट्रेटजी फॉर्म करेंगे, ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड करेंगे ट्रेड करने के लिए। और हमने fibonacci retracement लेवल्स के बारे में ऑलरेडी वीडियो बना रखा है जहां पे हमने इसके बेसिक्स के ऊपर बात किया है और इसका इंडिपेंडेंट इस्तेमाल आप कहां पे कैसे कर सकते हैं वो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, नहीं तो आप आई बटन पे क्लिक करके भी देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और fibonacci retracement लेवल्स का सही और सटीक इस्तेमाल इस वीडियो में समझते हैं। तो यहाँ पे हम लोग चार्ट पे आते हैं और देख सकते हैं ये जो चार्ट है आपका निफ्टी 50 का चार्ट है, 15 मिनट टाइम फ्रेम वाला ये चार्ट है। यानी यहाँ पे अगर हम टाइम फ्रेम की बात करें तो टाइम फ्रेम आप कोई भी इस्तेमाल कर सकते हो, 5 minute, 15 minute, 30 minute, 1 hour, 1 day, जो भी टाइम फ्रेम आपको सही लगता है, जिस भी टाइम फ्रेम में आप पहले से ट्रेडिंग कर रहे हो वो टाइम फ्रेम आप यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हो। लेकिन अगर आप यहाँ पे इंट्राडे करते हो तो वहाँ पे आपको प्रेफर करना 5 मिनट या फिर 15 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट। अब यहाँ पे हम क्या करें, यहाँ पे सबसे पहले हम fibonacci retracement लेवल्स ड्रॉ करेंगे। वो कैसे ड्रॉ करेंगे उसके ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो में डिस्कस किया, यहाँ पे मैं आपको छोटा सा हिंट दे देता हूँ। सबसे पहले आपको हाईएस्ट पॉइंट और लोएस्ट पॉइंट मार्क करना है। ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा लोएस्ट पॉइंट है और ये हमारा हाईएस्ट पॉइंट है। तो हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे और यहाँ पे हम खत्म करेंगे, यानी ये लेवल मेरा 0% होगा और ये लेवल मेरा 100% होगा। और इसके बेसिस पे आप fibonacci retracement लेवल्स ड्रॉ कर सकते हैं और जैसे सारा कुछ ड्रॉ करेंगे आपको यहाँ पे डिफरेंट लेवल्स दिखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे सारे लेवल इंपॉर्टेंट है, किसी भी लेवल के बेसिस पे अगर हमें रिवर्सल देखने को मिलता है तो हम उसके बेसिस पे हम ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड करेंगे, ट्रेडिंग के बारे में सोचेंगे।
लेकिन इसमें भी जो इंपॉर्टेंट होता है वो आपका ये होता है 38.20% वाला और 61.80% वाला, यानी ये दोनों आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल्स है। बाकी इंपॉर्टेंट लेवल सब कुछ है। अगर इन दोनों लेवल के बेसिस पे होता है तो आपका ट्रेड का एक्यूरेसी और ज़्यादा इंक्रीज हो सकता है। तो यहाँ पे हम सिर्फ fibonacci RETRACEMENT लेवल्स का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे हम रिवर्सल कैंडलस्टिक पैटर्न और RSI डाइवर्जेंस का भी अलग-अलग इस्तेमाल करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम क्या करेंगे, रिवर्सल कैंडलस्टिक पैटर्न के बेसिस पे यहाँ पे हम अपना ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड करेंगे। यानी सबसे पहला हम Fibonacci retracement level plus reversal candlestick pattern, इन दोनों को एक साथ कंबाइन करते हुए हम यहाँ पे ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड करेंगे। अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ, प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ आया। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपका एक रिवर्सल कैंडलस्टिक पैटर्न बना। इसको मैं थोड़ा सा जूम कर देना चाहता हूँ इस पार्टिकुलर पोर्शन को, ताकि आपको यहाँ पे क्लैरिटी के साथ समझ में आ जाए। अब देखिए अब थोड़ा ज़्यादा आपको क्लियर यहाँ पे दिख रहा होगा। बस आपको इसी पार्टिकुलर पोर्शन पे फोकस करना है जो कि मैंने पहले से ही मार्क कर दिया। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, प्राइस आपका नीचे गया है, यानी ये जो लेवल है fibonacci RETRACEMENT लेवल है, इसके पास प्राइस आया है। अब इसको ब्रेक करके प्राइस नीचे गया है, लेकिन जैसे इसको ब्रेक करके प्राइस नीचे गया है, क्या हुआ, यहाँ पे बायर्स बहुत ज़्यादा एक्टिव हो गए हैं और at the same time sellers यहाँ पे क्या हो गए, सेलर्स यहाँ पे कमजोर हो गए हैं और बायर्स ने अपना क्या किया, स्ट्रेंथ भी गेन किया है। यानी बायर्स एक्टिव हो गए, अपना स्ट्रेंथ गेन किया, सेलर्स यहाँ पे कमजोर हो गए। तो क्या यहाँ से मार्केट नीचे जाएगा? नहीं जाएगा। और वो चीज़ हमें कैंडलस्टिक से भी दिख रहा है, प्राइस नीचे गया लेकिन नीचे में पूरा का पूरा टेल बना, long tail at the bottom, that means to buyers controlling the market, यानी बायर्स यहाँ पे मार्केट को कंट्रोल करें। और उसके बाद अगला कैंडल भी आपका इसके ऊपर ही निकला, यानी ये कैंडल तो इसके ऊपर क्लोजिंग दिया ही दिया है, अगला कैंडल भी आपका ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है। मतलब ये क्या दिखा रहा है, यहाँ से हमें ये रिवर्सल का हिंट दे रहा है। और एट द सेम टाइम ये हो कहाँ पे रहा, ये हो रहा आपका fibonacci RETRACEMENT लेवल्स के पास। यानी अगर ये fibonacci RETRACEMENT लेवल के पास हो रहा और कैंडलस्टिक में हमें रिवर्सल देखने को मिल रहा, मतलब क्या है, यहाँ से प्राइस आपका अपसाइड की तरफ जाएगा और यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको अब बाइंग अपॉर्चुनिटी खोजना, जो सेलिंग मोमेंटम था, जो मार्केट सेल साइड की तरफ जा रहा था, नीचे जा रहा था, वो मोमेंटम अब खत्म हो गया। यहाँ पे आपको बाइंग अपॉर्चुनिटी आइडेंटिफाई करना है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये कैंडल आपका रिवर्सल दिखाया, अगला कैंडल हमें कंफर्मेशन दे दिया। उसके बाद तीसरा कैंडल जहां पे भी ओपन हुआ है वो हमारा क्या बन जाएगा, वो हमारा बन जाएगा यहाँ पे एंट्री पॉइंट, और हमें क्या करना है, बाई करना है, ठीक है। और ये सब हम किसके बेसिस पे कर रहे हैं, हमने कैंडलस्टिक पैटर्न देखा और साथ ही साथ हमने देखा कि fibonacci लेवल के पास ऐसा हो रहा है तो यहाँ पे प्रॉफिट के चांसेस बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाते हैं। स्टॉप लॉस की बात करें तो स्टॉप लॉस आप दो रख सकते हैं, इस कैंडल का भी लोएस्ट पॉइंट यानी तो इस कैंडल का भी लोएस्ट पॉइंट रख सकते हैं। अगर इस कैंडल का साइज छोटा है, जो आपको ग्रीन कैंडल दिख रहा है जहां पे रिवर्सल का हिंट हमें क्लियर कट मिल रहा है, तो फिर हम जो प्रीवियस कैंडल है उसका lowest point as a stop loss रखेंगे। तो स्टॉप लॉस अपना देख लीजिएगा, दोनों कैंडल में जो भी आपको सही लगता है वहां पे आप स्टॉप लॉस रख सकते हैं, दोनों सूटेबल और सही तरीका है स्टॉप लॉस रखने का। उसके बाद टारगेट प्राइस क्या होगा, टारगेट प्राइस के लिए आप fibonacci लेवल्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहला टारगेट प्राइस हमारा ये हो जाएगा, जो कि अगला fibonacci RETRACEMENT लेवल्स है, तो पहला टारगेट प्राइस को इसने आसानी से हिट कर दिया। दूसरा टारगेट प्राइस देखेंगे, इससे ऊपर जो fibonacci RETRACEMENT लेवल होगा उसके बेसिस पे, तो दूसरा टारगेट प्राइस को इसके ने हिट नहीं किया, प्राइस ऊपर तक गया है। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, at the same time trailing SL का भी इस्तेमाल करेंगे। तो जैसे आप ऊपर जाएंगे तो इस लेवल के आसपास कहीं पे भी आपका ट्रेलिंग एसएल हिट होगा, यानी यहाँ पे आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता हुआ दिख जाएगा। नहीं तो आप टारगेट प्राइस के लिए प्रीवियस स्विंग हाई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, स्विंग हाई या फिर स्विंग लो। उस बेसिस पे अगर हम देखें तो यही लेवल हमारा क्या बन जाएगा, टारगेट टू बन जाएगा। तो क्लैरिटी के साथ आप यहाँ पे पूरा का पूरा ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं, ज़्यादा कोई कंफ्यूजन नहीं है, बस सिंपल सा ट्रेड लेना। fibonacci RETRACEMENT लेवल के पास रिवर्सल कैंडलस्टिक का फॉर्मेशन हुआ है, बस हमें यही चीज़ आइडेंटिफाई करना है और हमें कंफर्मेशन के लिए वेट करना। हमें कंफर्मेशन मिला, यहाँ पे हम बाय अपॉर्चुनिटी फाइंड करेंगे, हमें बाय अपॉर्चुनिटी मिला, बाय साइड की तरफ एंट्री लेंगे और प्राइस आपका अपसाइड की तरफ निकला। टारगेट स्टॉप लॉस क्या रखना वो क्लियरिटी के साथ समझ में आ ही गया। तो यहाँ पे हम और एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं इसको। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम आ गए H D F C bank के 15 मिनट के टाइम फ्रेम में। अब इसका इस्तेमाल सिर्फ आप निफ्टी और बैंक निफ्टी में भी नहीं कर सकते हैं, आप चाहो तो स्टॉक्स में भी कर सकते हो, कहीं पे भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। इसके बेसिस पे आप फ्यूचर्स में ट्रेड कर सकते हो, ऑप्शंस में ट्रेड कर सकते हो, जहां पे भी आपको मन करे वहां पे ट्रेड कर सकते हो, कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है। और ये आपको काफ़ी हाई एक्यूरेसी वाला ट्रेड एग्जीक्यूट करके देगा। अब यहाँ पे भी क्या कुछ हुआ समझने की कोशिश कीजिएगा। यहाँ पे भी हमने fibonacci RETRACEMENT लेवल्स को ड्रॉ किया है, किस किस बेसिस पे, यहाँ पे हमने इस पार्टिकुलर लेवल से स्टार्ट किया और ख़त्म किया इस लोएस्ट पॉइंट पे। तो ये मेरा क्या बन जाएगा, ये मेरा 100% बन गया और ये लेवल मेरा बन गया यहाँ पे 0%। स्टार्ट करते हैं 100% से और ख़त्म करते हैं हम 0% पे। तो यहाँ पे मेरा fibonacci RETRACEMENT लेवल्स ड्रॉ हो गया। अब यहाँ पे हमें इंपॉर्टेंट लेवल कौन कौन सा है, इंपॉर्टेंट लेवल ये वाला है और आपका यहाँ पे क्या फाइंड करना, बस एक चीज़ दिमाग में रखना, हमें यहाँ पे रिवर्सल कैंडलस्टिक पैटर्न फाइंड करना fibonacci RETRACEMENT लेवल के करीब, उसके आसपास। तो अब यहाँ पे देखिए कहाँ पे हमें फॉर्म होता हुआ दिख रहा है। देखिए ये पार्टिकुलर रीजन जो है यहाँ पे हमारा रिवर्सल कैंडलस्टिक पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ है और ये भी fibonacci RETRACEMENT लेवल्स है और लेवल कौन सा है 61.80, ये इंपॉर्टेंट लेवल है। अब यहाँ पे क्या हुआ, प्राइस ऊपर गया लेकिन यहाँ पे एट द सेम टाइम जैसा कि प्रीवियस एग्जाम्पल में हुआ था उसका अपोजिट, बायर्स यहाँ पे क्या हुए, कमजोर हुए हैं और जो सेलर है उनमें यहाँ पे हमें अच्छा खासा स्ट्रेंथ देखने को मिला और at the same time sellers यहाँ पे बहुत ज़्यादा एक्टिव हो गए। सेलर्स एक्टिव है, उनमें स्ट्रेंथ ज़्यादा, बायर्स कमज़ोर हो गए। जब बायर्स कमज़ोर हो गए हैं और सेलर्स ने अपना स्ट्रेंथ गेन कर लिया तो क्या प्राइस ऊपर जाएगा? और बेसिक बात है, उसके बाद प्राइस ऊपर नहीं जाएगा। और ये हो कहाँ रहा है? fibonacci RETRACEMENT लेवल्स के पास, और ये लेवल आपका रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है। तो इसको ब्रेक करना उतना आसान नहीं होगा, वो भी जब कैंडल में हमें स्ट्रेंथ देखने को ना मिले, जब बायर्स में स्ट्रेंथ देखने को ना मिले। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम फाइंड करेंगे सेलिंग अपॉर्चुनिटी, यानी सेल करने का अपॉर्चुनिटी यहाँ पे हम फाइंड करेंगे। और उसके बाद जैसे हमें कंफर्मेशन कैंडल मिला है, ये कैंडल का हमने वेट किया, कंफर्मेशन कैंडल मिल गया, प्राइस इसके नीचे ही ओपन हुआ, यानी लगातार दो कैंडल प्राइस नीचे ही ओपन हुआ fibonacci RETRACEMENT लेवल्स के। अगला कैंडल जैसे ही ये वाला ओपन होगा, यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम सेल करेंगे। स्टॉप लॉस दोनों का लगभग सेम ही है, तो ये मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। टारगेट प्राइस अगला fibonacci RETRACEMENT लेवल्स, ये हमारा क्या बन जाएगा, टारगेट वन बन जाएगा। ये टारगेट टू, टारगेट टू को इसने हिट नहीं किया है, तो आसानी से मुझे यहाँ पे प्रॉफिट मिलता हुआ दिख रहा है, वो भी अच्छा खासा। अब यहाँ पे देखिए बैक टू बैक हुआ है, इसको मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो। अब देख सकते हैं जो पैटर्न मैंने एक्सप्लेन किया, ये पैटर्न भी आप यहाँ पे देख के अच्छे समझ सकते हैं। अब नीचे में क्या हुआ, प्राइस आपका नीचे आया और यहाँ पे एक और fibonacci RETRACEMENT लेवल्स है, और ये लेवल्स कौन सा है ये भी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। ये जो लेवल आपका 28.60% वाला है। अब देखिए इस लेवल के करीब आते ही क्या दिखा, यहाँ से सेलर्स हावी थे, लेकिन जैसे ही इस लेवल के करीब आया यहाँ पे कौन हावी हो गए, वापस से बायर्स ने अपना स्ट्रेंथ गेन कर लिया, यानी वापस से यहाँ पे रिवर्सल कैंडलस्टिक पैटर्न का फॉर्मेशन हो गया, वो भी fibonacci RETRACEMENT लेवल्स के करीब। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, वापस से यहाँ पे हम बाइंग अपॉर्चुनिटी फाइंड करेंगे, और यहाँ पे वही चीज़ हुआ है, बायर्स अपना स्ट्रेंथ गेन किया, सेलर्स ने अपना स्ट्रेंथ लूज किया, यानी सेलर्स कमजोर हुआ। तो यहाँ पे हम कंफर्मेशन के लिए वेट करेंगे। अगला कैंडल ये भी आपका ग्रीन फॉर्म किया, फिर इसी लेवल के पास अगला कैंडल ओपन हुआ, यहाँ पे मेरा क्या बन जाएगा, ये मेरा बन जाएगा एंट्री पॉइंट, और एंट्री जो लेंगे वो हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक और ट्विस्ट है, जो हम एंट्री ले रहे हैं वो कहाँ पे ले रहे हैं, एक और हमारा fibonacci RETRACEMENT लेवल्स के करीब आ जा रहा है। तो यहाँ पे हम एंट्री को पॉज करेंगे कुछ देर के लिए, हम वेट करेंगे कि इस लेवल को भी ब्रेक होने का, क्योंकि चांसेस है कि इस लेवल के करीब से भी प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ लौट सकता है। और यहाँ पे अगर आप कैंडल में देखो तो ऊपर में छोटा बहुत हमें टेल देखने को मिल रहा है। तो इसी तरीके से कभी-कभी आपके लिए ट्रैप बिछाया जा सकता है, और कभी-कभी क्या हो सकता है, प्राइस आपका नीचे से अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट का हिंट तो दे दिया, लेकिन अगला fibonacci RETRACEMENT लेवल्स के करीब ही आपको बाइंग लेवल मिल रहा है, और हो सकता है जैसे आप बाई करो प्राइस नीचे आके आपका एसएल हिट कर दे। तो यहाँ पे आपको वेट करना। अब इस लेवल को ब्रेक करते ही हम यहाँ पे एंट्री लेंगे।
अब देखिए क्लोजिंग इसके ऊपर दिया तो अगला कैंडल जैसे ही ओपन हुआ यहाँ पे हम एंट्री लेंगे और हमारा एसएल की बात करें तो ये हमारा एसएल के रूप में काम करेगा, मेरा एंट्री पॉइंट यहाँ पे होगा। अब यहाँ पे मुझे प्रॉफिट थोड़ा कम मिल सकता है, लेकिन यहाँ पे हम सेफ्टी मोड में चले गए और यहाँ पे हम काफ़ी सेफ्टी के साथ यहाँ पे हमने ट्रेड लिया है सिचुएशन को देखते हुए। उसके बाद पहला टारगेट प्राइस मेरा ये रहेगा, दूसरा टारगेट प्राइस ये रहेगा, दूसरा टारगेट को भी हिट किया और तीसरा टारगेट प्राइस ये रहेगा, इसने आसानी से टारगेट थ्री को भी हिट किया। तो यहाँ पे हमने थोड़ा सा इंतजार किया, हमें कंफर्मेशन मिला, उसके बाद देखिए कितना बड़ा टारगेट को इसने हिट किया है। तो उम्मीद करते हैं ये चीज़ आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा कि कैसे आप fibonacci रिट्रेसमेंट लेवल्स और रिवर्सल कैंडलस्टिक के बेसिस पे ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं, कैसे आप बाइंग अपॉर्चुनिटी और सेलिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड कर सकते हैं और उसके बेसिस पे target point, stop loss, entry point क्या होगा वो भी आपको क्लियरिटी के साथ समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं और जैसा कि मैंने आपको बताया था दूसरा में हम क्या देखेंगे, RSI के बेसिस पे, यानी RSI डाइवर्जेंस के बेसिस पे यहाँ पे हम फाइंड करेंगे एंट्री पॉइंट, चाहे बाई करने का हो या फिर सेल करने का, और यहाँ पे fibonacci रिट्रेसमेंट लेवल्स का तो हम इस्तेमाल करेंगे ही करेंगे। तो अब यहाँ पे हम रिवर्सल कैंडलस्टिक पैटर्न नहीं देखेंगे, यहाँ पे हमने RSI पहले से ही ऐड कर रखा है, RSI डाइवर्जेंस और fibonacci रिट्रेसमेंट लेवल दो कॉम्बिनेशन इस्तेमाल करेंगे और इसके बेसिस पे हम एंट्री पॉइंट फाइंड करेंगे। तो अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले ये मेरा क्या बनेगा 100% और ये मेरा बनेगा 0%, यानी ये मेरा स्टार्टिंग पॉइंट होगा और ये मेरा एंडिंग पॉइंट होगा, यानी ये लोएस्ट पॉइंट और ये हाईएस्ट पॉइंट को ज्वाइन करते हुए हम यहाँ पे fibonacci रिट्रेसमेंट लेवल्स ड्रॉ करेंगे। उसके बाद हमारा लेवल्स बन के तैयार है। अब यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, अब यहाँ पे हम RSI का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या कुछ हो रहा है, समझने की कोशिश कीजिए। यहाँ पे आपका RSI अपसाइड की तरफ जा रहा है, ठीक है, RSI का जो डाइवर्जेंस है उसका डायरेक्शन कैसा है, अपसाइड की तरफ डाइवर्जेंस है, मतलब यहाँ पे स्ट्रेंथ गेन किया जा रहा है। अब इस पर्टिकुलर पोर्शन पे देखें तो यहाँ पे क्या हो रहा है, इसको मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी, क्योंकि हम इसी पर्टिकुलर पोर्शन पे फोकस करेंगे। हम्म। अब देखिए, अब ज़्यादा आपको क्लियरिटी के साथ समझ में आ रहा होगा। यहाँ से क्या हुआ, RSI का जो डाइवर्जेंस है उसका डायरेक्शन आपका अपसाइड की तरफ है, वो क्लियरिटी के साथ हमें दिख रहा है। अब देखिए जैसे ही डाइवर्जेंस अपसाइड की तरफ शुरू हुआ, इस पर्टिकुलर कैंडल पर देखें तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये आपका एक फ्लैट मूव दिखा रहा है, यानी आपका ये रेंज बाउंड मूव दिखा रहा है। यहाँ पे कैंडल से हमें कोई भी डायरेक्शन का पता नहीं चल पा रहा है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, मार्केट अपना स्ट्रेंथ गेन कर रहा है और इसका हिंट हमें RSI डाइवर्जेंस से मिल ही गया। अब देखिए यहाँ पे मार्केट अपना स्ट्रेंथ गेन कर रहा है, स्ट्रेंथ गेन कहाँ पे कर रहा है, fibonacci रिट्रेसमेंट लेवल के करीब ही आपका स्ट्रेंथ गेन कर रहा है, यानी ये सपोर्ट लेवल के पास आपका स्ट्रेंथ गेन कर रहा है। यहाँ पे हमें RSI बाई साइड की तरफ हिंट दे रहा, मार्केट स्ट्रेंथ गेन कर रहा है उसका हिंट दे रहा है, और at the same time Fibonacci retracement level बता रहा है कि सपोर्ट लेवल है और सपोर्ट लेवल के पास मार्केट स्ट्रेंथ गेन कर रहा है। मतलब यहाँ पे हमें काफ़ी कॉन्फिडेंस के साथ बाइंग अपॉर्चुनिटी फाइंड करना, यानी बाई साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट करना। उसके बाद हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे बाई साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट कर लेंगे, यानी इसी के करीब यहाँ पे हम अपना एंट्री पॉइंट बनाएंगे और जो हम एंट्री लेंगे वो किस तरफ लेंगे, बाई साइड की तरफ लेंगे। तो आपको यहाँ पे देखना है कि अगर RSI स्ट्रेंथ दिखा रहा कहीं पे भी और यहाँ पे क्या है, अगर fibonacci retracement लेवल वहाँ पे सपोर्ट के रूप में काम कर रहा है, मतलब वहाँ से प्राइस आपका अपसाइड की तरफ जाएगा ही जाएगा, चाहे वो शॉर्ट टर्म में हो लॉन्ग टर्म में, दोनों में काम करेगा। और इसके बाद देखिए प्राइस लगभग आपका 2700 के करीब यहाँ पे एंट्री दिया है और उसके बाद प्राइस आपका ऑल the way 2730 तक गया, यानी लगभग आपका ये 30 पॉइंट का अपसाइड मूव दिखाया, 1% का अपसाइड मूव दिखाया और ये सारा कुछ लगभग इंट्राडे लेवल के बेसिस पे ही हुआ है। तो इंट्राडे में भी ये काफ़ी सटीक काम करता है। इनफैक्ट इससे ऊपर भी गया है तो आप 1 से 1.5% का रिटर्न आप आसानी से कमा सकते हैं, सिर्फ कुछ मिनटों में, ज़्यादा देर तक यहाँ पे आपको वेट भी नहीं करना पड़ेगा। अब यहाँ पे एक और चीज़ आपको देखना है, थोड़ा सा लॉन्गर टाइम फ्रेम में आपको देखना है। अब यहाँ पे देखिए, अगर हम लॉन्गर टाइम फ्रेम लेते हैं तो RSI का जो डाइवर्जेंस है वो आपका अपसाइड की तरफ ही जा रहा है। अगर हम इसके लोएस्ट पॉइंट को भी ज्वाइन करते हैं तो अगर हम यहाँ पे देखें, इस पार्टिकुलर पोर्शन से इस पार्टिकुलर पोर्शन में देखें तो मार्केट लगभग आपका एक रेंज पकड़ लिया है उस और उसी रेंज के करीब ही आपका मूव कर रहा है। और ये सारा कुछ हो कहाँ पे रहा, ये इस लेवल के करीब हो रहा है जो कि क्या है, fibonacci retracement लेवल है और ये लेवल आपका लगभग सपोर्ट के रूप में काम करता हुआ दिख रहा है। यानी वापस से लॉन्गर टाइम फ्रेम में सपोर्ट लेवल के पास fibonacci retracement लेवल है जो कि सपोर्ट के रूप में काम कर रहा है, वहां पे RSI अपना स्ट्रेंथ गेन कर रहा है, यानी यहाँ पे बायर्स अपना स्ट्रेंथ गेन कर रहा है। मतलब हमें बहुत जल्द अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। और ये जो फेज चल रहा है ये कैसा फेज है, ये आपका है एक्युमुलेशन फेज। इसको आप बोल सकते हैं कि ये जो है आपका एक्युमुलेशन फेज है, यानी यहाँ पे एक्युमुलेट किया जा रहा है, उसके बाद कभी भी ब्रेकआउट दे सकता है और हमें यहाँ पे ब्रेकआउट का इंतजार करना पड़ेगा। और जैसे यहाँ पे हमें अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट मिलेगा, यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। अब देखिए ब्रेकआउट हमें मिलेगा किस लेवल के बाद, यहाँ पे जो हमें एंट्री लेना, देखना इस पैटर्न का जो भी हाईएस्ट पॉइंट है, देख सकते हैं ये लेवल के करीब है और ये लेवल आपका थोड़ा बहुत बोल सकते हैं कि रेजिस्टेंस के रूप में काम किया। तो जैसे इस लेवल को ब्रेक करके प्राइस ऊपर निकलेगा तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अपना बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे और स्टॉप लॉस जो प्रीवियस लेवल है ये लेवल हमारा स्टॉप लॉस के रूप में काम करेगा। इस लेवल के ऊपर निकलते हैं यहाँ पे हम क्या करेंगे, एंट्री लेंगे और वो भी बाई साइड की तरफ। उसके बाद देखिए इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर निकला है, उसके बाद अगला कैंडल पे हम बाई कर सकते हैं जो रेड कैंडल बना, और उसके बाद मेरा एसएल हिट नहीं हुआ। देखिए इस लाइन से स्लाइटली ऊपर ही है, मेरा एसएल हिट नहीं हुआ, तो ये जो लेवल है यहाँ पे हमारा क्या बन जाएगा, ये हमारा बन जाएगा एंट्री पॉइंट, और उसके बाद यहाँ पे हम और अपसाइड मूव की तरफ जा सकते हैं। ये मेरा बन जाएगा टारगेट वन, ये मेरा बन जाएगा टारगेट टू, दोनों टारगेट को इसने आसानी से हिट कर दिया है। तो ऐसे ही आप RSI डाइवर्जेंस को यूज करके भी आप यहाँ पे ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। यानी RSI डाइवर्जेंस और fibonacci retracement लेवल दोनों को कंबाइन करेंगे तो आपका जो ट्रेड बनेगा वो काफ़ी एक्यूरेट ट्रेड बनेगा और उसके बेसिस पे आप अपना ट्रेडिंग पोजीशंस आसानी से इनिशिएट कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि यहाँ पे आपको दोनों कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा कि fibonacci retracement लेवल और RSI डाइवर्जेंस का कैसे इस्तेमाल करेंगे, और उसके अलावा जो मैंने आपको प्रीवियस एग्जाम्पल बताया था कि कैसे आप रिवर्सल कैंडलस्टिक पैटर्न और fibonacci retracement लेवल को इस्तेमाल करके ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड कर सकते हैं। सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।